तो बेसिकली मैं आपको सभी को मैं ये बात बोलूँगा बेटा, आप थोड़ा सा पेशेंस रखिए, ठीक है, और अपनी मेहनत की डायरेक्शन जो है ना चुपचाप रिजल्ट ओरिएंटेड रखिए, ठीक है। ज्यादा लालच मत करना, सीरियसली बता रहा हूं, लालच करने के समय ना जब आप सोच रहे हो तो वो आपका नुकसान करेगा। ओपन माइंड होके आपको पढ़ना है, और अभी आपके पास सही में अफरात समय होता है तो प्रैक्टिस करते समय टाइम बाउंड होके नहीं कि ये क्वेश्चन मेरे को इतनी देर में ही करना है। इफ कोई सब्जेक्ट हो सकता है आप केमिस्ट्री के क्वेश्चन जल्दी लगा लेते हो, अब आप फिजिक्स के भी सोचते होंगे कि आप वैसे ही लगाएँ। मैं आप सभी को बता चुका हूँ कि फिजिक्स में कई बार रिक्वायरमेंट होती है टाइम में। हो सकता है मैथ्स में भी कई बच्चों को, कई बच्चों को मैथ्स में ऐसा लगता है, अच्छा जरा सर सब ये बताना कि किस किस को ऐसा लगता है कि मैथ्स के क्वेश्चन हिट ही नहीं होते। मीन्स टीचर देखता है तो बता देता है, या सचिन सर सीधे बताते हैं ये ये केसेस हैं, उनको दिख रहा है, तुम्हें बताने के बाद पता लगता है अच्छा हाँ यार ये भी तो सोच सकता था मैं। किस किस को ऐसा लगता है, या किस किस को फिजिक्स में ऐसा लगता है कि हाँ सर ने जैसी बताया तो दिमाग काम करने लगा कि यार इसमें ये सारी चीजें तो लॉजिकली थी, हम लोगों ने सोचना स्टार्ट किया, सर की डायरेक्शन फॉलो करते करते होने लगा। होता है ना तुम्हारे साथ? और बिलीव मी यही सेम चीज मेरे साथ होती थी जब मैं मैथ्स करता था। मेरे को ऐसा लगता था यार पता नहीं ऐसा क्यों है कि मैं टीचर के पास ले जाता हूं, टीचर बोलता है तो ऐसा लगता है एक्सेप्टेंस आ जाती है क्वेश्चन के लिए, हाँ यार ये तो ऐसे होना चाहिए था। वही प्रोबेबिलिटी में, पता नहीं आपने इलेवेंथ में होती है प्रोबेबिलिटी या फिर बाद में होती है, प्रोबेबिलिटी में टीचर कहता है लाल बॉल के ये कॉम्बिनेशन, पीली बॉल के ये कॉम्बिनेशन, ठीक है, इस कुर्सी पे लड़की बैठा दो, उस कुर्सी पे लड़की को कुदा दो। खुद से क्यों नहीं आ रहा है दिमाग में? उसका एक रीजन है। उसका रीजन ये है कि हम मेरे लिए पर्सनली मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट था जिसमें टाइम की रिक्वायरमेंट थी, और मैं बहुत इंपेशेंट होके मैथ्स को करता था। मैं फिजिक्स के क्वेश्चन और केमिस्ट्री के क्वेश्चन कंपैरेटिवली जल्दी कर लेता था, और मेरे को लगता था कि एक घंटे में अगर मैंने दस क्वेश्चन फिजिक्स के लगाए हैं तो मैथ्स के भी उतने लगने चाहिए, लेकिन मेरे से एक या दो ही लग रहे होते थे, और उसमें भी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा होता तो मैंने जो अप्रोच लिया है वो सही है या नहीं है। ठीक है, मैंने ये चीज नहीं समझी कि हर सब्जेक्ट की डिमांड अलग-अलग होती है। केमिस्ट्री में भी कुछ सब्जेक्ट, कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जैसे मेरे को आयनिक इक्विलिब्रियम में बहुत टाइम लगा उस चीज को समझने में, लेकिन एटॉमिक स्ट्रक्चर में बिल्कुल नहीं लगा। एटॉमिक स्ट्रक्चर खटखट खटखट तैयार होता चला गया, पीरियोडिक तैयार हो गया, बॉन्डिंग तैयार हो गया, केमिकल तैयार हो गया, आयनिक में मौत आ गई। क्यों? क्योंकि स्टोक्योमेट्री ढंग से नहीं समझी थी मेरे को, थोड़ा बहुत रिलेशन वहाँ से मोलैरिटी मोलैरिटी कुछ समझ नहीं आ रहा था। हर चैप्टर की और हर सब्जेक्ट की अलग-अलग डिमांड है, आपको उस चीज को समझना है। और एक अच्छा बच्चा वही बच्चा होता है बेटा जो पेशेंटली इस चीज को समझता है कि अगर अभी नहीं हो रहा तो समय दिया जाए, ठीक है। अगर मान लो समय खत्म भी हो गया तब भी नहीं हुआ तो आपकी कोशिश आपके साथ हमेशा थी, ठीक है। तो आप एक अच्छे बच्चे के जैसे, ठीक है, कोशिश की डायरेक्शन हमेशा बनाए रखें। हमेशा आप ये मत सोचिए कि यार फिजिक्स के इतने क्वेश्चन मैं अगर इतने टाइम में कर रहा हूँ तो केमिस्ट्री के भी हो जाएँगे। हो सकता है आपके लिए केमिस्ट्री कंपैरेटिवली ट्रिकी है और आपको उसमें समय चाहिए।
ठीक है। तो आप जिस सब्जेक्ट की जैसी डिमांड है, मैं भले ही केमिस्ट्री का मजाक बनाता हूँ, and let me tell you कि मेरे आईआईटी के एग्जाम में सबसे ज्यादा मार्क्स 100 मार्क्स के आसपास तो मेरे केमिस्ट्री में थे यार, केमिस्ट्री में थे मेरे 100 मार्क्स के आसपास। केमिस्ट्री अगर मेरी स्ट्रांग नहीं होती तो मेरा सिलेक्शन ही नहीं होता, ठीक है। लेकिन केमिस्ट्री स्ट्रांग हुई कैसे, मेरे को इतने सारे एक्सेप्शंस कैसे याद थे, मेरे को केमिकल बॉन्डिंग में स्ट्रक्चर्स या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के स्ट्रक्चर्स कैसे याद थे, क्योंकि मैंने उस पर इन्वेस्ट करा था अपना time, and that's the true fact. मैंने फिजिक्स इंटरेस्ट की वजह से मैंने उसमें भी स्कोर करा, लेकिन मैथ्स लकीली मेरे को कट ऑफ क्लियर करवा पाई। लेकिन मुझे आज अगर मैं पीछे मुड़ के देखता हूं, ऑल दो वो डिसीजंस जो भी थे वो पास्ट के हैं, लेकिन मैं अपनी चीजों से आपको बस ये बता सकता हूं कि मेरे को मैथ्स में पेशेंटली समय देना चाहिए था। कुछ चैप्टर्स, हो सकता है कि मेरी स्पीड इतनी नहीं थी कि मैं सारे चैप्टर्स कवर करूं, लेकिन कुछ चैप्टर जिसमें मेरा इंटरेस्ट था मैं उनको पेशेंटली अगर चुपचाप करा होता तो 4-5 चैप्टर तो एटलीस्ट मैंने एंड तक अच्छे से कवर किए होते, जो इंपेशेंस होने की वजह से मैं नहीं कवर कर पाया, ठीक है। तो प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है, ठीक है, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप अपने सब्जेक्ट को टाइम दीजिए। You have enough time बेटा, enough time. There are still students in JEE Ultimate, Jin crash course में मैं पढ़ा रहा हूं, वो इस समय भी बहुत मेहनत कर रहे हैं because they lost their time. और वो वहां पर आके लिखते हैं कि सर 11th बर्बाद हो गई, लेकिन अब नहीं करेंगे, अब नहीं होने देंगे। प्रॉब्लम्स आएंगी, अभी भी हो सकता है वो उतने आउटपुट पे काम नहीं कर रहे हों, लेकिन बात यह है कि उनको रियलाइज हो गया कि यार कि हमने कितना समय बर्बाद कर दिया और अब एक महीने में वो सारा पढ़ना है। अगर आ, उन्होंने 50% या 70% भी रिवाइज करके अपने पास रखा होता तो इस समय उनको सिर्फ और सिर्फ 30% पर ही मेहनत करनी होती। लेकिन लालच के चक्कर में, 100% परफेक्शन के चक्कर में क्या होता है ना कि आपने वो 100% ही गवा दिया, कॉन्फिडेंस कहीं नहीं आया। आपको जो चीज फिजिक्स केमिस्ट्री जो आने वाला समय है बेटा, जब हम लोग जेई लक्ष्य आपका 12वीं का जो भी बैच बनेगा, जो भी नाम रहे उसमें आपके पास 2 महीने हैं। मैं ये नहीं कहता आप पूरा पढ़िए, लेकिन आपको जो इंटरेस्ट आता था उसके शॉर्ट नोट्स, उसके क्वेश्चंस, उसका रिवीजन अच्छे से करके अपने पास रखिएगा। क्योंकि मेरे my father used to tell me कि जब आप कोई बहुत बड़ी, आपने देखा होगा ना, गवर्नमेंट जब नेगोशिएशंस करती हैं तो there are multiple round of negotiations. पहली बार बैठते हैं तो डिस्कस करते हैं, फिर एक और बार बैठते हैं फिर डिस्कस करते हैं, फिर एक और बार बैठते हैं फिर डिस्कस करते हैं। मींस कोई भी अगर पॉलिसी बनाई जाती है गवर्नमेंट के द्वारा या किसी के भी द्वारा, वो ऐसा नहीं होता कि भाई कल हमें सबको राशन बांटना है, नहीं, उसके पीछे होमवर्क होएगा, लोग बैठेंगे डिस्कस करेंगे कितनों को मिलेगा, कैसे मिलेगा, कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा। There are layers of the discussions. और मेरे पापा हमेशा कहते थे कोई भी इंपॉर्टेंट काम अगर आप कर रहे हैं उसकी इंपॉर्टेंस वहां से पता लगती है कि आप उसके पीछे कितनी लेयर्स ऑफ एफर्ट करते हैं।
तो जो आपकी ये तैयारी है, वन शॉट तैयारी कभी नहीं होती, ठीक है। इवन टॉपर भी कई बार अपने सिलेबस को रिवाइज करता है। These are the layers जिसमें आपको मेहनत करनी है। तो आप सभी लोग क्या करें कि आप जैसे जितना अपना मैक्सिमम आउटपुट दे सकते हैं उतनी तैयारी करिए। आपको दोबारा मौका मिलेगा बारहवीं के बाद रिवाइज करने का, और जेईई मेंस के इतने अटेम्प्ट होने के बाद बार बार आप रिवीजन करेंगे तो आप परफेक्शन की तरफ आ सकते हैं। परफेक्ट तो नहीं, एक्सीलेंस पा सकते हैं, ठीक है। तो प्लीज आप सभी लोग, ठीक है, प्लीज आप सभी लोग कोशिश ये करिएगा कि पॉजिटिव एटीट्यूड रख के पढ़ते रहे, ठीक है। एनी डू कोई पंगा? ठीक है, हाँ, ओके, ठीक है। और देखो भाई, ये एटीट्यूड आपके दिमाग में बन जाना चाहिए कि फाइट मारना है। लाइफ का मतलब ही स्ट्रगल है यार, और कुछ नहीं है। आपको लगता है कि कुछ अचीव करने के बाद और सारे पैरामीटर्स आसान हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। हो सकता है आप आईआईटी में टॉप रैंक ले आओ और आपके घर में बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो, आप दिन भर रो रहे हो उसको लेके, आपको वो खुशी ही नहीं फील हो रही कि आप आईआईटी में पहुंच गए। तो there are so many parameters जिसपे आपको एक्सेल करना है। और आप, मैंने आपको कहा था कि ये जो जर्नी है ना आपकी बारहवीं और ग्यारहवीं की, इसमें हम आपको सारे पैरामीटर्स के बारे में बताएंगे कि it's not just about the IIT, it's about की having a right attitude to crack an exam, ठीक है। अब वो हो सकता है आप बाद में जाके आप मिलिट्री ज्वाइन करें, आर्मी ज्वाइन करें, हो सकता है आईएएस का पेपर दें, हो सकता है कैट का पेपर दें, आ, आप हो सकता है जीआरई का पेपर दें। The attitude to crack exam is same, ठीक है। और जो बच्चा इसको जल्दी सीख लेता है, ग्यारहवीं बारहवीं में जो सीख लेता है, क्यों बोला जाता है आईआईटीएंस दूसरे एग्जाम में भी बहुत जल्दी एक्सेल कर जाते हैं, because they know the attitude to crack an exam, they know the patience it requires, they know the struggle it requires, they know the pain, right. एक नॉर्मल बच्चा, मैं ये नहीं कह रहा दूसरे कॉलेज खराब है, लेकिन एक नॉर्मल बच्चा बहुत जल्दी डाइवर्ट हो, यार यार नहीं करना यार, हो रहा है। एक आईआईटीएन के अंदर वो फाइट मारने का एटीट्यूड होता है जो आपको सीखना है। आप फाइट मारते रहे, रिजल्ट जो आएगा वो आएगा, देखा जाएगा, लेकिन फाइट मारते रहे, राइट, ठीक है, बहुत सही। अब आपके ड्रीम्स अलग हो सकते हैं, कोई यूपीएससी जैसे बच्चे लिख रहे हैं, ठीक है, कोई आईएएस ऑफिसर बनना चाहता हो, कोई आईपीएस, कोई आईएफएस, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है कि हमारा देश की जो जनरेशन है वो आगे का सोच रही है। हमें तो पता भी नहीं था भैया, सच बताएं तो हमें नहीं पता था, ठीक है। तो हमें तो जब ग्रो करा तो हमें समझ आया कि अच्छा यार हम लोग ये भी दे सकते हैं, ठीक है, एसएससी भी दे सकते हैं, यूपीएससी भी दे सकते हैं। फिर हमने तैयारी करनी स्टार्ट करी, ठीक है। लेकिन आप सभी को एक रिक्वेस्ट है कि आप अपना राइट एटीट्यूड रखिए। नेगेटिविटी आप जितना अलाउ करेंगे अपने अंदर घुसने के लिए वो हो जाएगा, ठीक है। It's up to you whether you attract the positive और द नेगेटिव, ठीक है। आप पॉजिटिव रह के मेहनत करना चाहते हैं या नेगेटिव हो के मेहनत करना चाहते हैं, मेहनत तो करना ही पड़ेगा। अब एटीट्यूड आपका डिसाइड करता है, ठीक है। तो।